बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear students of class sixth. कैसे हैं आप? ठीक हैं डियर स्टूडेंट्स? डियर स्टूडेंट्स, आज हमारा लेक्चर नंबर टेन है और एक्सरसाइज फोर ए जो है वो हम सॉल्व करेंगे। एक्सरसाइज फोर ए में पहला क्वेश्चन है फाइंड द प्राइम फैक्टर्स, कि आपने इन नंबर्स के क्या बनाने हैं, प्राइम फैक्टर्स बनाने हैं। क्वेश्चन नंबर वन का फर्स्ट पार्ट है प्राइम नंबर्स, प्राइम फैक्टर्स हमने किस नंबर के बनाने हैं, three hundred and sixty. Dear students, prime number start होते हैं टू से, थ्री, फिर फाइव, फिर सेवन। पहले आपने इस नंबर को टू पे क्या करना है, डिवाइड करना है। जिस नंबर के एंड पे या यूनिट प्लेस पे ज़ीरो, टू, फोर, सिक्स, एट मौजूद हो वो टू पे डिविजिबल है, तो इसको टू पे डिवाइड करते हैं डियर स्टूडेंट्स। टू वन ज़ार टू, यहाँ से वन रिमाइंडर सिक्सटीन बन गया, टू एट ज़ार सिक्सटीन और यहाँ पे क्या आ जाएगा, ज़ीरो आ जाएगा। टू नाइन ज़ार एटीन, यहाँ पे ज़ीरो आ जाएगा। फिर टू पे डिवाइड करेंगे, टू फोर ज़ार एट, वन रिमाइंडर टेन, टू फाइव ज़ार क्या आ जाएगा, टेन। फिर हम इसको थ्री पे डिवाइड करेंगे क्योंकि ये देखें four plus five nine, nine three पे डिविजिबल है। आपने वो डिविजिबल वाले रूल्स जो हैं वो इन पे अप्लाई कर लेने हैं। Three one ज़ार थ्री, वन रिमाइंडर फिफ्टीन, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन एंड फाइव वन ज़ार फाइव। तो यहाँ पे लिख लेते हैं जी थ्री हंड्रेड सिक्सटीन में कौन कौन से नंबर हैं, टू है, फिर टू है, फिर टू है, फिर थ्री है, फिर थ्री है और फिर फाइव है। तो वो यहाँ पे हम मेंशन कर लेंगे। दो टू है हमारे पास, एक टू, सॉरी तीन टू थे हमारे पास, वन टू थ्री, थ्री की तादाद हमारे पास टू है और फाइव की तादाद हमारे पास क्या है, वन है। ये डियर स्टूडेंट्स हम यहाँ पे इनको क्या कर लेंगे, मल्टीप्लाई कर लेंगे। ये देखें टू टू ज़ार फोर, फोर टू ज़ार एट, एट थ्री ज़ार ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर को थ्री से मल्टीप्लाई करें सेवेंटी टू आता है, सेवेंटी टू को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, थ्री सिक्सटी। उसके बाद है डियर स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर वन का फोर पार्ट करते हैं हम। ये हमारे पास है जी टू सेवन एट थ्री ज़ीरो, ये भी क्या होगा, टू पे डिविजिबल होगा।
Two one ज़ार टू, टू थ्री ज़ार सिक्स, वन रिमाइंडर एटीन, टू नाइन ज़ार एटीन, टू वन ज़ार टू, वन रिमाइंडर टेन, टू फाइव ज़ार टेन। अब डियर स्टूडेंट्स हम चेक करते हैं कि आया ये थ्री पे डिविजिबल है या नहीं। इस नंबर पूरे को आप क्या कर लेंगे, ऐड कर लेंगे। वन प्लस थ्री फोर, फोर में नाइन प्लस करेंगे क्या आ जाएगा, थर्टीन, थर्टीन और one fourteen, fourteen plus five nineteen आ जाएगा। नाइनटीन थ्री पे डिविजिबल नहीं है, इस लिहाजा हम जिस नंबर के एंड में फाइव आए वो फाइव पे डिविजिबल होता है। फाइव टू ज़ार टेन, थ्री रिमाइंडर थर्टी नाइन। उसके बाद फाइव सेवन ज़ार थर्टी फाइव, फोर रिमाइंडर फोर्टी वन, फाइव एट ज़ार फोर्टी वन रिमाइंडर फिफ्टीन, फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन। अब ये नंबर इलेवन पे डिविजिबल होगा। Eleven two ज़ार twenty two, five remainder fifty eight, eleven five ज़ार फिफ्टी फाइव, थ्री रिमाइंडर थर्टी थ्री, अलेवन थ्री ज़ार थर्टी थ्री। फिर अलेवन पे करेंगे, अलेवन टू ज़ार twenty two, three remainder thirty three, eleven three ज़ार थर्टी थ्री। अब ट्वेंटी थ्री पे ट्वेंटी थ्री वन ज़ार ट्वेंटी थ्री। इसके बाद डियर स्टूडेंट्स हम इसको राइट कर लेंगे। Two seven eight three zero is equal to two multiply by five multiply by eleven multiply by eleven and multiply by twenty three. उसके बाद डियर स्टूडेंट्स इस एक्सरसाइज के अंदर मेन कंसेप्ट है एच सी एफ का। H C F stands for highest common factor. H C F find करने के डिफरेंट मेथड्स हैं, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड है, लॉन्ग डिवीजन मेथड है, तो वो सारे हम यहाँ पे इसका कंसेप्ट जो है वो क्या करेंगे, क्लियर करेंगे, उसको अंडरस्टैंड करेंगे। पहले देखते हैं जी क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर H C F. Question number three का फर्स्ट पार्ट देखें। डियर स्टूडेंट्स, कॉमा से पहले एक अमाउंट है, कॉमा के बाद दूसरी अमाउंट है, कॉमा के बाद क्या है हमारे पास, तीसरी अमाउंट है। पहले हम फर्स्ट अमाउंट लिखेंगे। टू की पावर थ्री का मतलब है टू को तीन दफ़ा मल्टीप्लाई कर लें। थ्री की पावर थ्री का मतलब है थ्री को भी तीन दफ़ा मल्टीप्लाई कर लें।
उसके बाद दूसरी अमाउंट है हमारे पास टू की पावर टू, थ्री की पावर टू और फाइव की पावर वन। टू की पावर टू का मतलब है टू को दो दफ़ा मल्टीप्लाई करें, थ्री की पावर टू का मतलब है थ्री को भी दो दफ़ा मल्टीप्लाई करें, और फाइव की पावर वन का मतलब है फाइव को एक दफ़ा मल्टीप्लाई करें। आप डियर स्टूडेंट्स एक चीज़ नोट कर रहे हैं, मैं टू को टू के नीचे राइट कर रहा हूँ, थ्री को थ्री के नीचे राइट कर रहा हूँ, फाइव को मैंने सेपरेट लिखा है क्योंकि ऊपर मेरे पास फाइव की वैल्यू जो है वो प्रेजेंट नहीं थी। उसके बाद डियर स्टूडेंट्स थर्ड अमाउंट है हमारी थ्री की पावर टू मल्टीप्लाई बाय फाइव, तो थ्री को दो दफ़ा मल्टीप्लाई करेंगे और फाइव को एक दफ़ा, तो थ्री को मैं थ्री के नीचे राइट करूँगा और फाइव को फाइव के नीचे। डियर स्टूडेंट्स इसके बाद इसमें से हमने कॉमन फैक्टर्स चूज करने हैं। आप देख रहे हैं ये थ्री कॉमन आ रहा है, ये थ्री कॉमन आ रहा है, थ्री मल्टीप्लाई बाय थ्री। तो डियर स्टूडेंट्स इसका एच सी एफ क्या होगा? C F stands for common factor and H C F stands for highest common factor. Three three are nine, तो नाइन हमारा क्या आ जाएगा डियर स्टूडेंट्स, आंसर आ जाएगा। उसके बाद डियर स्टूडेंट्स हम प्राइम फैक्टराइजेशन की तरफ मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में। डियर स्टूडेंट्स इन क्वेश्चंस को आपने नीट कॉपीज़ के ऊपर भी राइट करना है और इसके सेकंड क्वेश्चन की भी आपने क्या करनी है, प्रैक्टिस करनी है। वो बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन है, इसका सेकंड पार्ट सेम मेथड है, इसका कंसेप्ट सेम है। Question number four, find the HCF by using prime factorization method. तो इसमें देखें मैं क्वेश्चन सॉल्व करता हूं, जैसे है जी twenty seven, thirty six and forty five. Using prime factorization method हम इसका क्या फाइंड करेंगे, एच सी एफ फाइंड करेंगे। पहले हम ट्वेंटी सेवन के फैक्टर्स बनाएंगे, उसके बाद थर्टी सिक्स के एंड देन फोर्टी फाइव के प्राइम फैक्टर्स ही। पहले ट्वेंटी सेवन के, देन थर्टी सिक्स के, देन फोर्टी फाइव। देखें डियर स्टूडेंट्स प्राइम फैक्टर्स में three nine are twenty seven, three three are nine and three one are three. Thirty six को टू पे डिवाइड करें, एटीन आ जाएगा, two nine are eighteen, three three are nine and three one are three. उसके बाद डियर स्टूडेंट्स फोर्टी फाइव आ जाएगा हमारे पास, 45 जो है वो 3 पे डिविजिबल है, 3 वन ज़ार 3, 1 रिमाइंडर 15, 3 फाइव ज़ार 15, 3 फाइव ज़ार 15 एंड 5 वन ज़ार 5। तो ये जितने भी हमने फैक्टर्स बनाए हैं इनको हम यहाँ पे क्या करेंगे, इनके फैक्टर्स बनाने के बाद नीचे राइट करेंगे और उसमें से कॉमन फैक्टर्स को क्या करेंगे, चूज करेंगे। पहले हम 27 के फैक्टर्स राइट करेंगे जो हमारे पास है 3 मल्टीप्लाई बाय 3 मल्टीप्लाई बाय 3। उसके बाद 36 के फैक्टर्स हैं, 2 मल्टीप्लाई बाय 2 मल्टीप्लाई बाय 3 मल्टीप्लाई बाय 3। आप नोट कर रहे हैं कि मैं 3 को 3 के नीचे ही राइट कर रहा हूं, जिस तरह मैंने पिछले क्वेश्चंस के अंदर किया है। 45, 45 के डियर स्टूडेंट्स फैक्टर क्या हैं, 3, 3 एंड 5। 3 मल्टीप्लाई बाय 3 मल्टीप्लाई बाय 5। डियर स्टूडेंट्स आप इसमें से कॉमन फैक्टर चूज करेंगे। कॉमन फैक्टर है जी 3 मल्टीप्लाई बाय 3 और H C F dear students क्या आ जाएगा, 3 थ्री ज़ार 9, तो ये इसका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। इसके बाद डियर स्टूडेंट्स जो कंसेप्ट है वो है जी लॉन्ग डिवीजन मेथड, और ये लास्ट कंसेप्ट है, क्वेश्चन नंबर 5 तक है हमारा क्वेश्चन। ये लास्ट क्वेश्चन मैं आपको समझाता हूँ। ये प्राइम फैक्टराइजेशन, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड था, अब जो है वो लॉन्ग डिवीजन मेथड है। क्वेश्चन नंबर 5 का थर्ड क्वेश्चन देखें, इसको सिड्स मेथड भी बोलते हैं, फिफ्थ क्लास में आपने ये पढ़ा था। तो पहले 665 को 399 पे क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। 399 वन ज़ार 399, क्योंकि अगर हम 2 के साथ मल्टीप्लाई करें तो ये अमाउंट एक्सीड कर जाती है, बढ़ जाती है। 15 में से 9 को माइनस करेंगे 6, 15 में से 9 को माइनस करेंगे 6, 5 में से 3 को माइनस करेंगे 2, 665 में से 399 को माइनस किया तो हमारे पास आ गया 266। अब ये इस अमाउंट से क्या है, लेस अमाउंट है। जैसे ये लेस अमाउंट आएगी ये अमाउंट इधर आ जाएगी। अब 266 जो है वो डिवाइड करेगा 399 को। 266 वन ज़ार 266, 9 में से 6 माइनस करेंगे 3, 9 में से 6 माइनस करेंगे 3, 3 में से 2 को माइनस करेंगे 1। अब 133 देखें, लेस अमाउंट है 266 से, तो अब ये डिवाइड करेगा 266 को।
ये इधर आ जाएगी। 133 टू ज़ार 266, हमारे पास रिमाइंडर क्या बच गया है, ज़ीरो। अब यहाँ से हमारा आंसर आया 133, ये हमारा एच सी एफ है क्योंकि एंड में ये नंबर क्या कर रहा है, डिवाइड कर रहा है। अब ये डिवाइड करेगा जी 1463 थर्ड अमाउंट को, 133 वन ज़ार 133, 6 में से 3 को माइनस करेंगे 3, 4 में से 3 को माइनस करेंगे 1, ऊपर से क्या उतार लेंगे 3, 133 वन ज़ार 133, रिमाइंडर हमारा अब क्या बच गया 0। एंड में नंबर कौन सा डिवाइड कर रहा है जी 133, और ये नंबर हमारा क्या होगा एच सी एफ। तो डियर स्टूडेंट्स ये मेथड था जी लॉन्ग डिवीजन मेथड। तो ये एक्सरसाइज फोर ए को डियर स्टूडेंट्स हमने सॉल्व किया। इसको आप नीट कॉपीज पे सॉल्व करें, रफ रजिस्टर पे इसकी प्रैक्टिस करें, इससे रिलेटेड जो असेसमेंट है उसको भी सॉल्व करें। ओके डियर स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़।